नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब खुश हैं, स्वस्थ हैं। और सुबह का टाइम हो रहा है ये। बच्चे गए हैं स्कूल में और पापा जी गए हैं बाजरा लेने और माता जी हैं नहीं यहाँ पे, मैं सत्संग में गई है। मतलब जिस दिन बुस गिरा था उससे अगले दिन चली गई थी, मैं परसों गई थी। और और मैं सफाई अभियान शुरू कर रही हूँ। वैसे तो होती रहती है घर में सफाई, पर जब इतनी भूस में देखा ही आपने कितनी घर में कितनी धूल मिट्टी भर गई थी, तो फिर तो होनी चाहिए। और होता भी है हर बार यही, अच्छे से पूरे घर की सफाई होती है। तो सबसे पहले मैं किचन से ही शुरुआत करती हूँ, क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइम किचन में ही लगता है। तो जी चलो करते हैं शुरू। और ये इधर कमरों में मैंने झाड़ू लगा दी है सारों में, और यहाँ किचन के सामने ला के छोड़ दिया। और टाइम देखो अभी नौ बज रहे हैं। और ये इधर वो जो ऊपर भूसी गठड़ी बांध के रखी थी वो भी ख़त्म होगी <laughs> और नीचे भी लग बाढ़ा लग नीचे। यहाँ से मैंने चोकर इकट्ठे रख दिए थे, मैंने वहाँ पहुँचा दी, क्योंकि भूस निकालने में फिर परेशानी होगी तो वहाँ रख दिए। और इसके वहाँ पे आ गई थी धूप, तो मैंने इसको यहीं पे बांध दिया। और ये कभी इसके नीचे चूंगने लग जाती है, कभी इसके ये लगा लेती है इसको, ये तो लात मारती है इसकी माता। और बस अब इसका भी मुँह जाने लगा उधर छोटे वाली खोर में, और देखो खा रही है ये इधर से। बांध तो दे इसको यहीं पे, पर फिर ये परेशान सी रहती है, ये बड़े वाली बछिया है जो इसको परेशान करती है। वो कहते हैं ना बहन भाई बहन बहन मस्ती करते हैं, तो इस तरह देखो चाट चाट के इसे दोनों ने बुरा हाल कर दिया इसका। और ये खा रही है छुटको रानी, ले इसका थोड़ा सा जब यहाँ पे बनती है मैं थोड़ा सा ऊपर वो कर देती हूँ, जिससे ये खा ले आसानी से। और इधर भी झाड़ू लगा के यहाँ छोड़ दिया मैंने सारा कूड़ा, क्योंकि अंदर से आएगा फिर किचन जाले वाले झाड़ूंगी। तो जी चलो करते हैं शुरू।
और जी बस आ गई हूँ मैं किचन में और भर रही हूँ डब्बे। और ये बड़े वाला तसला ले आई हूँ उठा के, क्योंकि छोटे वाले में तो इतने ज़्यादा आ नहीं पाते, तो इसमें दो या तीन चक्कर लगेंगे, क्योंकि दूसरी साइड भी कप वगैरह रखे हैं और डब्बे रखे हैं उधर दूसरी साइड सिंक के ऊपर। तो जी बस एक में ही हो जाएगा। और बच्चे होते तो ये आ जाते दोनों के दोनों, मम्मा क्या कर रहे हो, तो अपने आप से ही फटाफट रखवाने लग जाते। तो जी डब्बे वब्बे सब मैंने रख दिए थे और अब मैं लगी हूँ जाले झाड़ने के लिए। और यहाँ पे एक रोशनदान है तो उसमें जाले चिपके हुए हैं, एक इधर है विंडो की साइड, मतलब विंडो के ऊपर है, तो उसमें पहले बिल्ली ऊपर जनरेटर रखा है बाहर, तो उस पर कुछ चढ़ के उसमें घुस जाती थी, ऊपर रोशनदान में को किचन में घुस जाती थी। तो उसमें रस्सियाँ वगैरह बांधी हुई हैं कई सारी, जिससे बिल्ली ना घुसे, तो उनमें जाले वगैरह चिपके हुए हैं, तो बड़ी मुश्किल से, मुश्किल हो रहा है बहुत ज़्यादा निकालना। और यहाँ पे डर भी लग रहा है मुझे <laughs> कभी हाथ पैर ना टूट जाए।
तो सफ़ाई तो ठीक ठाक तरीके से ही होती है। देखो जब तक मन को शांति नहीं होती तो तब तक मन भी नहीं लगता खुद का। तो जी बस जाले वाले सारे झाड़ दिए हैं मैंने, इधर आ गई थी मैं टंकी की साइड। और ये वैसे तो ये पर्दे वर्दे भी धुलने हैं, पर मैं इसको अभी नहीं धुलूँगी क्योंकि अभी इसमें नाज डलेगा, ये टंकी बाहर निकलेगी तो तब तक इसको ऐसे ही छोड़ देती हूँ। जब नाज नाज डल जाएगा इसमें तब इसको मतलब सेट करेंगे। अभी तो अभी ऐसे ही रख देती हूँ इसको। और देखो ऊपर होता है तो काफ़ी गंद बैठ जाता है, क्योंकि नीचे से तो हम मतलब जहाँ तक नीचे हाथ पहुँच पाता है हमारा कर लेते हैं सफाई, पर ऊपर तो स्पेशली करनी पड़ती है। तो जी बस हो गई है सारी दरवाजे वगैरह, दरवाज़ों के ऊपर बने हुए हैं जो सब मैंने अच्छे से झाड़ दिए हैं जाले वाले। तो ये है जो पन्नी स्लेब की, तो ये मैं लेके आ गई हूँ बाहर। और एक वो छोटे वाली है धो के, और बस अब मैं इसको साफ़ कर रही हूँ बड़े वाली को, क्योंकि वैसे मतलब जैसे तेल वेल का डब्बा रखा जाता है तो चीकनी काफ़ी हो रही है, तो सरफ से मैं इस पर सरफ डाल डाल के अच्छे से ब्रश से साफ़ कर रही हूँ। वैसे तो चीकनी सी है ये, मतलब इतनी वो नहीं करना पड़ रहा, तो ये अच्छे से साफ़ हो जा रही है। तो जी दोनों साइड से मैंने धो दी है ये, और अब दोनों साइड से पानी डाल के इसको मैं डाल दूँगी वहाँ पे तार पे। तो जब तक अभी अंदर का मतलब झाड़ू वगैरह सब कुछ ऐसे ही पड़ा है, तो मैं सोच रही थी मैं कहा पहले डब्बे वगैरह धो दूँ, ये पन्नी वगैरह, तब तक ये सूखेंगे, तब मैं झाड़ू पोछा वगैरह सब कुछ कर दूँगी और ये सूख भी जाएंगे। तो जी टाइम भी हो गया है और पापा जी भी आ गए थे बाजरा लेके। टाइम भी ये तो है नहीं कि ये काम ऐसे ही चुटकी बजा के हो जाता है, आधा एक घंटा लगता है, तो कम से कम दो तीन घंटे लगते हैं। तो नौ बजे शुरू किया था मैंने अपना काम, और अभी तो टाइम देखा भी नहीं मैंने कितना हो रहा होगा। तो जी देखने में ज़रा से लगते हैं डब्बे, पर टाइम टाइम बहुत लगता है, क्योंकि डब्बे चलो डब्बे में तो फिर भी नहीं लगता इतना टाइम, क्योंकि सारे एक जगह रखे जाते हैं और बस धोने होते हैं इनको। तो वैसा जो मतलब साफ़ सफाई का वैसा झाड़ने का मतलब वैसा काम है तो उसमें काफ़ी टाइम लग जाता है। तो जी इनको मैं मतलब वैसे पिछली बार किए थे मैंने, दिवाली पे कर देती हूँ मैं, खाली करके सारे डब्बे साफ़ कर देती हूँ। तो अब की अभी मैंने नहीं किए, बस ऊपर से ऐसे ही ढक्कन इनके टाइट करके जिससे अंदर पानी ना जाए, तो ऐसे धो रही हूँ मैं। और जो नीचे का है वो नीचे का पानी में डाल के, अगर पूरा पानी में डबो दूँगी तो पानी भर जाएगा अंदर। तो जी बस ऐसे ही धो रही हूँ मैं, और कुछ धो दिए हैं डब्बे। और धूप भी काफ़ी तेज़ हो रही है। खैर ये तो शुक्र है कि अभी यहाँ तक हमारी चौंकी तक नहीं आई, तो तब तक धूप आएगी यहाँ तक, तब तक मेरे ये जो डब्बे वगैरह हैं ये सब धुल जाएंगे। और बस उधर मतलब अभी काम भी बहुत है, ये नहीं कि बस डब्बे ही धोने हैं मुझे। गाय को आज मतलब नहलाती नहीं हूँ क्योंकि टाइम हो जाएगा इसमें काफ़ी। देखो कोई काम करते हैं तो ये तो है नहीं कि सारे काम करने होते हैं, तो मतलब यही है कि गाय को नहीं नहलाऊँगी मैं, कोई और काम तो है नहीं ऐसा जो मैं छोड़ सकती हूँ।
तो गाय को अभी पानी वानी पिलाना है और ये है जो चने, ये मतलब जब ये आए थे वहाँ से, पिंजौर से लेके आए थे, पता नहीं कब दिए होंगे मम्मी ने इन्हें, तब के रखे थे, इनमें कुछ खाए भी, इनमें स्मेल सी होगी अब तो मैंने इनको धूप में रखूँगी, देखूँगी क्या करूँगी। तो जी अंदर मतलब बाहर का करके मैं डब्बे वब्बे धो के आ गई हूँ अंदर तो झाड़ू लगा रही हूँ मैं। और बर्तन वर्तन रखते हैं अभी तो सबसे पहले झाड़ू लगा दूँगी क्योंकि साफ़ सुथरा होगा। वैसे बर्तन धोते हैं तो पानी तो गिर ही जाता है थोड़ा बहुत, फिर ये जो गंदगी है वो चिपक जाएगी। और बस टाइम भी काफ़ी हो जाता है ये ऐसे ऐसे काम करने में। और बस आ गई हूँ मैं बर्तन साफ़ करने में। और जो बाहर लेके गई थी मैं टोकरा, कुछ बर्तन उसमें थे, स्टील वाला टोकरा है तो वो मैंने बाहर ही धुल दिए। और ये जो मतलब सुबह धुल के रखे थे मैं, सुबह के शाम के रखे हुए थे उसमें दूसरे प्लास्टिक वाले टोकरे में, तो मैंने दूसरी साइड रख दिए, तो इनको भी साफ़ कर दूँगी। और बस ये रख दिए हैं मैंने, मतलब जो सुबह के थे वो तो साफ़ कर दिए बर्तन, और जो इस साइड रखे थे वो मैंने उधर रख दिए सिंक में, तो मैं इधर साफ़ कर रही हूँ ये टाइलें वगैरह। तो वैसे इस साइड मतलब खाना वाना ऊपर नहीं बनता तो इतनी गंदी नहीं होती, पर फिर भी धोनी पड़ती है मतलब अपने मन की तसल्ली के लिए। और ये बार बार ऊपर नीचे चढ़ना <laughs> तो काफ़ी मुश्किल हो रहा है, पर जो भी है तो मैं इससे मतलब गिल्ले कपड़े से ऊपर से भी साफ़ कर दूँगी। वैसे ये तो है नहीं मतलब धूल मिट्टी जमी रही है, तो जो भी है तो अच्छा सा हो जाएगा, मतलब पानी डल जाएगा। तो साइडों साइडों में जैसे स्लेब की पन्नी हट जाती है तो हो जाता है निशान सा, तो इस वजह से। तो जी बस इधर ऊपर का कर दिया था मैंने, और बर्तन भी साफ़ कर दिए थे जो पड़े थे सिंक में। तो इधर मैं ये है जो जहाँ पे ये डब्बे वगैरह रखते हैं, तो यहाँ से भी मैं पोछे से साफ़ कर रही हूँ। और सबसे पहले किचन में लगाया क्योंकि किचन में पानी पानी हो रहा था, तो किचन में ही लगाती हूँ मैं वैसे भी सबसे पहले पोछा, क्योंकि किचन में लगा के और फिर जनरेटर के साइड लगा के फिर मैं अंदर कमरों वगैरह में और हॉल में लगाती हूँ जो बाकी बच जाता है। और इधर ये कुछ डब्बे हैं जो टोकरी वगैरह हैं, तो ये मैंने निकाल के रख दी थी। पोछा लगा के तब इनको लगाऊंगी, मतलब साफ़ करके, क्योंकि इनको ये जो है बाल्टी है ब्लू वाली, और ये तो अभी धुली थी, और ये डब्बा भी इसमें दलिया भी डाल के रखा है, तो इनमें ज़्यादा वो नहीं है। तो टाइम भी काफ़ी हो गया था, अभी साढ़े बारह बज रहे हैं, तो फटाफट नहा के तो मैं बना रही हूँ लौकी। और लौकी बच्चे तो ऐसे ही है बच्चों का, तो तो थोड़ी सी दही जमा दी है मैंने, तो देखेंगे कैसे क्या खाएंगे वो। तो जी जब तक डब्बे बाहर बाहर ही रखे हुए हैं तो मैं इसमें तड़का लगा के तो जल्दी जल्दी ये तो हो जाता है, मतलब बन जाएगी तब तक, और तब तक मैं ये किचन के हैं जो डब्बे वगैरह वो सेट कर दूँगी।
तो जी अभी मतलब एक टाइम ऐसे दे देते हैं इनको लिक्विड सा और एक टाइम वैसे दे देते हैं रोटी मतलब चबा के खाने के लिए। तो जी ये है जो पन्नी वगैरह सब सूख गई थी, उधर गैस चल रही है, सब्ज़ी बनने लग रही है तो ये मैं पन्नी वगैरह उसको सेट करके आ गई हूँ। और अब मैंने उठा लिया है टोकरा, क्योंकि तसला तो मैंने रख दिया था। और टोकरा, टोकरे में भी इजीली बढ़िया आ रहे हैं ये डब्बे तो टोकरे में भी दो तीन चक्कर लगाने पड़ेंगे मुझे। और आप कमेंट करके बताना। नॉन मॉड्यूलर kitchen है तो इसमें बार बार सफ़ाई करनी पड़ती है क्योंकि रोशनदान है ऊपर से, ऊपर नीचे से मतलब जैसे तड़का वगैरह लगाते हैं तो गंदगी बैठ ही जाती है डब्बों पे, कितनी भी कोशिश कर लो तो बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है साफ़ करने में। और कम से कम मुझे ऐसे लग गए तीन घंटे से तो ऊपर ऊपर ही लग गए इसमें kitchen kitchen में। तो kitchen में ही लगता है ज़्यादा टाइम और ये भी होता है मतलब जहाँ पे हम मतलब एक मतलब औरत है जो सबसे ज़्यादा टाइम बिताती है वो kitchen में ही बिताती है और उसका kitchen साफ़ सुथरा ना हो तो मन भी नहीं लगता। तो जी बस मैंने तो चमका दिया है अपना kitchen, बिल्कुल साफ़ सुथरा होगा। और जब मतलब यहाँ पे होते हैं तो अच्छा भी लगता है। देखो ये बर्तन रखे नहीं रखे नहीं अभी मैंने रख दूँगी। कप वप सब सेट कर दिए इधर और आटा बनाऊँगी अभी और टाइम।